माता की क्यों भई क्या हो गए आप लोगों की आवाज को यहां से हैद्राबाद के सी आर तक आवाज जानी चाहिए मेरे साथ दोनों हाथ उगाईए के सी आर को बदल कर मोदी सरकार बनाने की मुठी भीचिये और प्रतेंड आवाज से बोलिए बारत मता की मंच पर उपस्तित तेलंगाना भारतिय जन्ता पार्टी के द्यक्त और केंद्रिय मंत्री स्रीमान किशन रेटी जी भारतिय जन्ता पार्टी के पुर्वध्यत और सांशद स्री बंडी संजे कुमार जी बारतिय जन्ता पार्टी के वरिष्ट नेता और प्रबंधन समीती के अध्यक्त स्री इटेला राजेंडर जी हमारे महासचीव और यहां के प्रबारी स्रीमान तरून चूक जी यहां के सांशद स्री सोयम बापुराव जी स्री हंसराज आहीर जी डॉक्टर जी विवेक वेंकट स्वामी जी वेंकट स्वामी खड़े हो जाओ कहां हो भई चाली बजाओ वेंकट स्वामी के लिए स्री जी पेमेंदर जी स्री एंडला लक्षमी नारायन जी स्री रमेश रठोर जी श्रिदी रविंद्र नायक जी और आज एदेलाबाद की पवित्र भुमी पर आये हुए प्यारे भाईों, बेनों, माताओं और मेरे जिगर के टुकडे जैसे युवा मित्रों आप सभी को नमस्कार इस भुमी पर सबसे पहले बासर में स्थीक सरस्वती मा नागोबा के भगवान शेसनाग और जैनाच में स्थीत लक्ष्मी नाराइन के मंदीर को प्रणाम करकर मेरी बात की सुरुवाज करना चाहता हूँ मैं जब यहां आया हूँ तब हम बहुत छोटे से गुजराज में तब कोमाराम भीम का नाम सुनकर रॉंक्ते खड़े हो जाते थी यही भूमी के कोमाराम भीम जिनोंने आजादी के लिए लड़ाई लड़ी स्रीकोमाराम जी को प्रणाम करकर स्रद्धान जली देकर मेरी बात की सुरुवाज करना चाहता हूँ मित्रों यही वीर भूमी है जो दोदो स्वतंतरता की लड़ाई लड़ी मगर यह भूमी अंगरे जो के खिलाब भी लड़ी और निजाम के रजाकारों के खिलाब भी लड़ी यह वीर भूमी को मैं प्रणाम करकर मेरी बात की सुरुवाज करना चाहता हूँ मित्रों कल ही चुनाव आयोग ने तेलंगाना का चुनाव घोशित कर दिया है मुझे बताओ आप लोग केसी यार की सरकार को फिर से लाना चाहते हो क्या अरे जोर से बोलो लाना चाहते हो क्या मोदी जी के नेत्रुतों में कमल की सरकार लाना चाहते हो क्या आप सभी का जवाब है कि 3 दिसंबर को मोदी जी के नेत्रुतों में तेलंगाना में भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार बनने जा रही है और मैं आपको वादा करकर जाता हूँ अभी मोदी जी ने हैद्राबाद में तेलंगाना विमोचन दीन पर जंडा भर आने का चालू किया है अगर भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार बनती है तो 17 सप्टेम्पर को हर जिले में हैद्राबाद विमोचन दीन मनाया जाहेगा भाईयो और बेनो चुनाव चाहे 2019 का हो या 2014 का आपने मोदी जी को भरपूर प्यार दिया है मगर अब समय आ गया है कि तेलंगाना को डबल एंजिन सरकार चाहिए डबल एंजिन का मतलब समत्ते हो ना समत्ते हो या नहीं समत्ते हो अभी सिर्फ उपर मोदी जी है डबल एंजिन का मतलब है नीचे भी मोदी उपर भी मोदी डबल एंजिन सरकार लाना चाहते ना अभी अभी मोदी जी यहां आये थे 23 अक्टूबर को अभी अभी मोदी जी आये थे अक्टूबर महिने में ही तीन परी योधनाओं का उद्गाटन किया एक समक्का सरक्का सेंट्रल आदिवासी इनिवर्सिटी की सापना की है हमारा एक शेत्र आदिवासी बहुल शेत्र है सालों से 2014 से मोदी जी यहां सेंट्रल आदिवासी इनिवर्सिटी बनाना चाहते थे एक केसी आर सरकार जगे नई देती थी अब इस सेंट्रल आदिवासी इनिवर्सिटी 950 करोड के खर्चे से नरेंद्र मोदी जी बना रहे है जो हमारे ट्राइबल बच्चों को ट्राइबल संस्कूर्थी और संसकार के साथ उच्च सिक्सा की व्योस्ता करेंगे हमारे तेलंगाना में हल्डी का क्रॉप ज्यादा होता है हल्डी के क्रॉप के लिए नेशनल टर्मरीक बॉड जो हल्डी के क्रॉप की वेल्यू चेंड और एक्सपोर्ट भी बढ़ाएगी हल्डी के क्रॉप के लिए नेशनल टर्मरीक बॉड भी बनाने की शुरूवत नरेंद्र मोधी जी ने की है और तीसरा सालों से केसियार क्रिश्चना वाटर डिस्पूट टिबिनल दो का गठन के लिए कोई कदम नहीं उठाते थे मोधी जी ने क्रिश्चना वाटर डिस्पूट टेबिनल दो के घठन के लिए कैबिनेट में प्रस्ताव करकर तेलंगाना के पाणी की चिंता करने का काम नरेंद्र मोधी जी ने किया है और यहाँ पर इतने सारे लोग है माताय बहने भी है अभी अभी मोधी जी ने विदान सबा और लोग सबा में 33% 33% महिला अरक्षन करकर हर माता बहनों का सनमान करने का काम किया है भाई और बहनो एक केसियार की जो सरकार है दस साल तक चली दस साल तक केसियार ने तेलंगाना के गरीब का काम नहीं किया किया है क्या जोर से बोलो किया है क्या किसान का काम नहीं किया किया है क्या दलीत का भी नहीं किया और आदिवासी का भी नहीं किया मुझे बताओ ट्राइबल भाईयो बेनो केसियार सरकार ने अधिवाद्शों के लिए कुछ भी किया है क्या उन्होंने एक ही काम किया दस साल में केटी यार को मुख्यमंत्री कैसे बनाया जाए इसकी चिंता का काम किया है यह जो मुख्यमंत्री है उनका एक ही लक्त है अपने बेटे केटी यार को मुख्यमंत्री बनाना और हमारा लक्स है अदिलाबाज के हर ट्राइबल जवान को नौकरी, सिख्सा और किसान के खेट में पानी पहुँचाने माताओ भाई ओ बेनो हर गरीज के घर में सोटा ले पहुँचाने का काम अगर किसी ने किया तो नरेंद्र मोधी जी ने किया हर गरीब को घर देने का काम किसी ने किया तो नरेंद्र मोधी जी ने किया हर मैला को गैस का सिलिंडर देने का काम अगर किसी ने किया तो हमारे नरेंद्र मोधी जी ने किया और बित्रो हर किसान के बैक एकाउट में हर साल 6,000 रूपया देने का काम अगर किसी ने किया तो नरेंद्र मोधी जी ने किया नरेंद्र मोधी जी ने 9 साल के अंदर हर गरीब हर पिछणे दलीत और अधिवासी इसको आगे बढ़ाने का काम किया है और केसिया ने केवल अपने परिवार को आगे बढ़ाने का काम किया है भाई और बेनों आपके पास दो विकल्प है एक बार अपने बेटे बेटी की चिंता करने वाले केसियार की सरकार और दूसरी और गरीब पिछणे दलीत और अधिवासी की चिंता करने वाले नरेंद्र मोधी जी की सरकार मुझे बताओ आप मेरेंद्र मोधी जी की सरकार चाहते हो या नहीं चाहते हो कमल फूल की सरकार चाहते हो या नहीं चाहते हो मित्र देश आजाद हुआ 75 साल हो गए मगर कभी भी कोई आधिवासी का बेटा या बेटी इस देश का राष्ट्रपती नहीं बना नरेंद्र मोधी जी ने ओरिश्टा के गरीब घर में जन्मी हुई आदिवासी बेटी बेहन द्रवपदी मुर्मु को राष्ट्रपदी बना कर देश के सभी आदिवासियों का सन्मान किया है ट्राइबल कल्यान के लिए धेर सारे काम नरेंद्र मोदी जी ने किये है मित्रो मैं आपको बताना चाहता हूँ एक कॉंग्रेस वाले भी चुनाव आता है तब नए कपड़े पहन कर आ जाते हैं अभी अभी राहूल बाबा यहां घुमना सुरू करे हैं मैं राहूल बाबा को पुछना चाहता हूँ आपकी सरकार थी यू पीए की सरकार थी कॉंग्रेस पार्टी की सरकार थी 2013-14 में आदिवासियों के कल्यान के लिए बजेट कितना था आपको मालूम है मैं बताता हूँ सुनिये क्या ध्यान से 2013-14 में आदिवासियों के कल्यान के लिए सिर्फ 24,000 करोड का बजेट था कितना था भाई बोलो जोर से और मोदी जी ने 2013-2024 आते आते आदिवासि कल्यान के लिए 24,000 करोड से बढ़ा कर एक लाज 24,000 करोड उप्या करने का काम किया कॉंग्रेस ने हाथ तक केवल और केवल गरीबी की बात करी गरीबों की बात करी गरीबों के लिए कुछ नहीं किया 12,00 करोड का गपला गोटाला भृस्टाचार ये इंडि घटबंदन वाली कॉंग्रेस पार्टी ने किया है नरेंद्र मोदी के नौ साल के सासन में कोई हमारे विरोधी भी हम पर ब्रस्ताचार का आरोप नहीं लगा सकता मित्रों नहीं लगा सकता नरेंद्र मोदीजी ने 15 नवंबर को जन जातिय दिवस, जन जातिय गवरव दिवस मनाने का काम किया और देश भर के ट्राइबल भायों बेनों को आदिवासी भायों बेनों को भगवान बीर्शा मुंडा के साथ जोड कर गवरव प्रदान करने का काम हमारे नेता नरेंद्र मोदी ने किया दोसों करोड उप्या खर्च करकर देश में दस जगे पर आदिवासी स्वातंतर सेनानियों का संग्रालय बनाने का काम नरेंद्र मोदीजी ने किया है और मित्रों जन जातिक शेत्रों में जल से नल के माध्यम से एक करोड दस लाख आदिवासी घरों में पीने का पानी और पचास लाख लोगों को घर देने का काम हमारे नेता नरेंद्र मोदीजी ने किया है एक केसिया ने जितने वादे किये थे एक भी वादा पुरा नई किया यहाँ अस्पताल बनाना था भी आदा धूरा पड़ा है आदिवासीयों के लिए देर सारे वादे किये थे एक भी वादा पुरा नई किया अदिलाबाद में हवाई पट्टी बनानी थी नई बना पाए और दो बेडरूम वाले घर आदिवासी भाईयों को देना था दिया है क्या आपको दो बेडरूम वाला घर क्या एक केसी यार कभी भी गरीबों का काम नहीं करते हैं केवल और केवल अपने बेटे बेटियों का काम करने का काम एक केसी यार सरकार ने किया है माताओ भाई यो बेनों मुझे बताओ एक कश्मीर जो है हमारा है या नहीं है जोर से बोलो हमारा है या नहीं है डारा 370 हटनी चाहिए दी या नहीं हटनी चाहिए दी ये इंडी गड़ बंदन वाले कॉंग्रेस पार्टी वाले एक केसी यार इस सारे लोग डारा 370 को बचा कर बैठे थे नरेंद्र मोदी जी ने 5 अगस 2019 को डारा 370 को हटा कर कश्मीर को हमेशा के लिए भारत के साथ जोडने का काम नरेंद्र मोदी जी ने पताओ यूँवाओ अयो जा में राम मंदिर बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए जोड से बोलो बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए एक कॉंग्रेस पाटी आजाद हुए तब से राम मंदिर के मुद्दे को लटका रही थी बटका रही थी यटका रही थी मोदी जी ने एक दिन सुबह इसकी नीव डाल दी और दोजार चौबीस जन्मरी में भव्य राम मंदिर रहुद्या में बन करते या माताओ भाईयो बेनो मुझे बताओ देश की सिमाओ की सुरक्सा करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए जोर से मुलिये करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए कॉंग्रेस की सरकार थी हरोज पाकिस्तान से घुसे हुए आतंकवादी हमला करकर भाग जाते थे कुछ नहीं होता था नरेंद्र मोधी सरकार आई इन्होंने उरी और पुल्वामा में हरल मरा किया मोधी जी ने एर स्ट्राइक और सर्जिकल स्ट्राइक करकर पाकिस्तान के घर में गुज़ कर आटाइक वादियों का सफाया करने चाता है एक कॉंग्रेस पार्टी ये कैसी यार देश की रख्ता नहीं कर सकते तेलंगाना को आज के जमाने के रजाकारों से बचा नहीं सकते तेलंगाना को आज के जमानों के रजाकार से अगर कोई बचा सकता है तो केवल और केवल भारतिय जन्ता पार्टी बचा सकती है मित्रो एक KCR तेलंगाना में हमेशा एक खोखला प्रतार करते हैं मैंने KCR को सुना है कि मैंने तेलंगाना को नंबर वन बना दिया हाँ भाईया सच बात है KCR बाबू आपने तेलंगाना को नंबर वन बना दिया मगर किस चीज में रोजगारी में नाजी गर में पानी पहुंचाने में नाजी नोकरिया देने में नाजी किसानों की आत्मत्या के बारे में तेलंगाना आज देश में नंबर वन बन चुका है मित्रो नंबर वन बन चुका है बच्चों और महिलाओं के खिलाप अपराज के मामले में तेलंगाना नंबर वन बन गया है और महागोटा ले करने के बारे में भी ब्रताचार करने के बारे में भी तेलंगाना नंबर वन बन गया है और मित्रो केसी यार के ही चुनाव चिन्ह क्या है भई बताओ दो क्या है उनका चुनाव चिन्ह जो है न वो गाड़ी है एमबेसेडर गाड़ी है मगर एमबेसेडर गाड़ी कौन चलाता है कौन चलाता है जोर से बोलो कौन चलाता है उनकी गाड़ी का स्टीरिंग ओवेशी के पास है उनके पास नहीं है आप यह सा चाहते हो कि मजलिश के इसारे पर टेलंगाना चले जड़ा जोर से बोलो चाहते हो क्या यह मजलिश के इसारे पर चलने वाली सरकार है अदिलाबाद वारो इस चुनाव में मजलिश के इसारे पर चलने वाली इस सरकार को उखाड कर भेंग दिजिए और नरेंद्रमबोदी जी के नेत्रुत में कमल फूल की सरकार लाईए कमल फूल की सरकार हमारे तेलंगाना को सम्भूरूद कर देगी और भ्रष्टाचार से मुक्त कर देगी मित्रो कोई भी योदना हो भ्रष्टाचार के मगर यहां समाप्ती नहीं होती चाहे दली जो किसान हो युवा हो आदिवासी हो सबको जो वादे किये थे वो वादे पूरे नहीं हुए दलीट भाईयों को वादा किया था तीन एकड भूमी देंगे मैं केसियार बाबू को पूझना चाहता हूँ चंद्र सेकर राव जी तीन एकड भूमी कहां गई दलीट बंदू हर परिवार को 10 लाक रुपया देना था गिने चुने अपनी केडर के लोगों को देकर बाखी के दलीटों को नहीं दिया मित्रों जो सरकार अपने बेटों के कल्यान में पड़ी हो वो सरकार तेलंगाना का कल्यान नहीं कर सकती नरेंद्र मोधी सरकार ने तेलंगाना में 40 लाक किसानों को किसान सन्मान निधी दी 54 लाक लोगों को घर में पीने का पानी पहुचाया है 35 लाक माताओं को घर में सोचाले बना कर दिया है एक करोड नब्बे लाक लोगों को हर मैने पाँच किलो अनाज फ्री अपकोस नरेंद्र मोधी जी बेज रहे हैं 11 लाक से ज्यादा बेनों को उजवला योधना के सिलिंडर दिये है दाई लाक लोगों को घर देने का काम किया है और मैं आपको पुछने आए हूँ सभी को कोरोना का दोनोटी का लगा था या नहीं लगा था जिसको लगाओ वो तेरा हाथ दूपर करो तो सबको लगा है ना किसी को भी 25 पैसा भी देना पड़ा है क्या मोधी जिने 130 करोड की जनता को कोरोना का टिका लगा कर पूरे तेलंगाना को कोरोना से सुरक्षी करने का काम नरेंडर मोधी जिने किया है मिटो नरेंडर मोधी जिने माताओ भाईो बेनो अभी अभी जी ट्वेंटी हुआ जी ट्वेंटी में दुनिया भर के नेताओं ने बारत के नेतुत्व की मोदी जी की प्रसंसा की है और जब हमारा चंद्रयान जब चांद पर पहुँच गया बेजबर के लोगों के मन में भारत के विजय का भाव खड़ा करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है अंत में मैं इतना ही कहना चाहता हूँ एस सरकार का स्टियरिंग मजलीष के हाथ में ओवेटी के हाथ में एक ऐसी सरकार बनाईए जो तेलंगाना की जनता की सरकार हूँ एक ऐसी सरकार बनाईए जो अपने बेटों के लिए काम न करे बेटी के लिए काम न करे अदिलापाद के आदिवासी भाईयों बेहनों के लिए काम करे और ऐसी सरकार केवल और केवल नरेंद्र मोदी जी और भारतिय जनता पार्टी दे सकते हैं मित्रों आप मुझे बताओ, आने वाले चुनाओं में भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार बनाएंगे क्या, दोनों हाथ उटा कर जोड से बुलिये बनाएंगे क्या, कमल के निसान पर महुड लगाएंगे क्या, एक केजी यार की सरकार को उखाड कर फेल देंगे क्या, नरेंद्र मोदी के नित्टुत में तेलंगाना में सरकार बनाएंगे क्या, चोबीस में फीर से मोदी जी को प्रदान मंत्री बनाएंगे क्या, तो मेरे साथ दोनों हाथ उटाएंगे, विजय के संकल्प की मुठी भीजे, और प्रचन्द रवाद से बोलिये, बारत मता की, बारत मता की, बारत मता की, बन दे, बन दे, बन दे,